अपना विजार है आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे क्लाश 12 कमिस्टी के सबसे महत्तपूर अभी क्रिया वो भी उत्तर के साथ और रियक्शन के साथ जो कि आपके बोड इक्जाम में 100% गारांटी है कि पक्का आएगा तो आपको वीडियो को बिना इसकीप के लाश्ट तक देखना है तभी आपको वीडियो समझने आएगा अगर आप चैनल पे नए है तो चैनल को प्लीज सबस्क्राइब कर दीजे और वीडियो को लाइक कर दीजे और सेयर करना बिलकुल ना भूले तो यहाँ पे दिखे प्रस्ट रियक्ष्ण बोर्सट रियक्ष्ण जो की काफी इंपॉर्टेंटर वह कैनी जारो अभी करिया कीसे कहते हैं कि यह भी आता आपके फिर लिजाडियो की सबसे पहले हम डेफिनेशन देखेंगे फिर उसके बाद इसकी रियेक्ष्ण बिलकुल बारिकी से तो यहाँ पर एल्डी हाइट के दो अडसे के सायर सांद widget यई सोडियम हाईडी अरी के साथ करानेके पर प्राप्त होता है सोडिय कॉई बजीर ६ियूद यह निकि कोई फियलखी प्रकार। एलकोहल प्राप्त होगा तो प्राप्त होता है इसी अभिक्रिया को कहते हैं कहने जारो अभिक्रिया ठीक है यह तो हो गया इसकी डेफिनेशन अब इसके सबसे इंपॉर्टेंट है वो है रियेक्शन ठीक है तो बिलकुल बारिक की से हम आप तो बताते हैं इसकी रियेक्शन अगर आपको रिएक्शन करने नहीं आता है, फिर भी आपको रिएक्शन करने आजाएगा, तो यहाँ पे सब सब पहले definition में हमने बताया कि aldehyde लेंगे, ठीके, तो यहाँ पे हम ले लेते हैं formal aldehyde, आप stick aldehyde, कोई भी aldehyde ले सकते हम यहां पर लेते हैं फर्मल एंडि हाइड तो फर्मल की पर मूला आप सभी को याद होना चीद तो फर्मल एंडि हाइड की फर्मूला जो होती है वह West फेलिया डेली हट है कि आपके यह वह गया फर्मल अल्डिहाइड हम तो यहां पर ने लिए तो यहां पर दिखे सबसे इंपॉर्टेंड बात है कि फर्मल एंडिहाइड के दो अड़ों को आपको लेना है तो यहां पर हम फर्मल एंडिहाट के यहां पर दो कर दिये तो यह क्या हो गया फर्मल एंडिहाट के दो अड़ हो गये और प्लस यहां पर क्या हो गया न एओच है आप सोडियम हाडराकसाइड या पोटेसियम हाडराकसाइड या नि कि इसमें से कोई एक को लेना है तो हमने जैसा कि Na OH को को ले लिया कि क्या होता है यह कहने जारों का पहचाना होता है उसके अब इंहे तरी Cash कr से यह. तरीकशन को करने के लिए तीर के निसान को लगाते है आप लेक्ष्ण जो प्राप्त होगा वह pore sodium pharmaid so sodium पर्मेट की सोडियम फिर मुला आपको याद होने चाहिए यह चीडवल ओ न इसके तो यह क्या होगा कि लिग करम फो यह तो यह होगया LETTty सौडियम फार्मेट फिर उसके बार देके अब इसमें क्या-क्या बचे विए कि तो यह नहीं कि हम यह लगा दिए न कर्बं रोग से कोई तत्यों बना सकते और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आक्सीजन कितना यहाँ पर दो है तो दो आक्सीजन यहाँ पर एक यहाँ पर तीन बाकी यहाँ पर हमने दो ही का नहीं उज़ किया तो अब यहाँ पर देखिए एक आक्सीजन मिल रहे हैं और यहाँ पर एक कार्बन और चार हैड्रोजन तो इससे एक तत्व मिलकर बन जाएगा वो है CS3OH ठीक है इसका क्या नम है मेथिल एलकोहल तो यहाँ पर एक तत्व प्राप्थ हो गया मेथिल एलकोहल ठीक है आप लोग यहाँ पर हमने बताया कि चार हैड्रोजन है एक आकसीजन है और एक कारवनत एक तरीके से जो रियक्षन है वह बैलेंस भी है और यहाँ पर बिल्कुल सब्ड़ हो गया तो यहां पर स्वेंट कार लिया यह होता है कैनीजारो अभिक्रिया पर उसके बाद देखेंगे नेश्ट रियक्षन और इसी तरह को डेली अगर रियक्षन देखना है क्योंकि हमारे अपना विद्धाले यूट्यूब चैनल पर क्लास 12 के आज सब्जग के स्टडी होती है ठीक तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजे फिर उसके बाद देखिए नेस्ट जो इंपॉर्टेंट रियक्शन है और फिलहाल मेरे चैनल पर कई नेमिं 100 परसंट गारांटी की जरूर आगा वह इस मीट अभी करिया तो यहां पर देखिए इस मीट अभी करिया पहले जानेंगे किसे कहते पिर इसके बाद इसका रियक्शन जानेंगे तो यहां पर देखिए कार्बोक्स लिग ठीक है कार्बोक्स लिग ठीक है कार्बोक्स लिग यान कि यह सबसे में करने पिता है तो यहाँ पर गर्म करने पर प्राथ्मिक एमेन या प्राथ्मिक एमिन देता है यह अब इक्रिया इस रहाता है तो यहाँ पर देखिए किस तरीके से अब आप प्रियेक्शन के माध्यम से और भी अच्छे से पहचानेंगे इसको आपको याद करने की बिल्कुछ जरूरत नहीं है आप लोग समझ आएंगे तो यहाँ पर कार्बोक्सलिक अमले यानि कि आप कार्बोक्सलिक अमले में काजू फार्मूला होता है वो क्या होता है CS3COOH तो यह क्या है कार्बोक्सलिक अमले या इसे एस्टिक अमले कह सकते हैं इसको क्या कहेंगे एस्टिक अमले तो यहाँ पर हमने एसिटिक अम ले लिया और प्लास यहाँ पर हमने बताया N3H यानि हाइड्रोजोईक अम ले ठीक है क्या N3H ही इसका कहना हम हाइड्रोजोईक अम हाइड्रोजोईक अम ठीक है फिर उसके बाद हम इसको क्या करेंगे गरम करेंगे तो यहाँ पर यह गरम का सिंबल हो गया और फिर उसके बाद इसको किसमें करेंगे यहाँ पर हमने बताया कि सांद्र S2SO4 की उपस्तिती रहेगी ठीक है तो यहाँ पर आप लोग सांद्र S2SO4 की उपस्तिती कर दीजिए अब देखिए यह क्या प्राप्त होता है तिक यह प्रात्मिक एमिन प्राप्त होता है इससे पहले कि अगर आप लोगों की प्रैटिकल एक्जाम सुरू हो गई है तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताईएगा जिसे वाइवा कहते हैं ठीक है उससे रिलेटेड आपको तो यह मेंफिल अमीमिन प्राप्त होता है तो यह पर आप लोगों देख सकते हैं यहां पर सी अस्त्री और यहां stop proportion Email निकालेजें हूल मेंद से क्वहारू और यहांप सिअन निकाल गार्धाय क्या निकाल जाएगावीर तो सी उट्व ऑस्मिंड और यहां कि यहां पर दीख सब्सक्राइब यहां से निकल सकता है तो यहां परोव समेंस से तो यहां पर दिखी इस तरीके से यह रियक्सन भी क्या है बैलेंस और संपूर laughter यह पूर्ड हो गया तो यह मेध्सों अभी कर्या जो कि इसका प्रक्राइकkung त法व पूराप्तों में प्रियाक्षण बिदेखलिये तो काफी इंपटरेंट और यes टापिक पे आपको विडियो है चाहिए कमेंट करके ज़रूर बताई हमारे चैणल पे कापी ट्रिक और टृप्स के साथ इस्टडी होती है और कापी ट्रिक की वीडियो भी अप्लोड है अगर आप नहीं देखे तो चैनल पे वीडियो अप्लोड है वहां से जाकर देख सकते। आज के इस विडियो में इतना आँको वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो पसंद आये तो एक बड़ा सा लाइक कर दीजी चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइकन को चैनल को कमेंट करना बिल्कुल ना वुले, थैंक्यू, अल्दा-गर भेरी बे झाल झाल झाल